दोस्तों, Sapne me chor dekhna सब शास्त्रों के अनुसार सपने में व्यक्ति आने वाले समय की पूर्व सूचना देता है। सपने में व्यक्ति अलग-अलग चीजों को देखता है। माना जाता है कि कहीं ना कहीं ये सपने हमारी असल जिंदगी से जुड़े होते हैं। कभी-कभी हम सपने में चोर भी देख लेते हैं। तो क्या आप जानते हैं सपने में चोर देखना कैसा होता है? तो आइए सपने में शास्त्र के अनुसार आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सपने में यदि आप किसी चोर को पकड़ते हुए या भागते हुए चोरी होते हुए देखते हैं तो इसका क्या मतलब होता है। दोस्तों, Sapne me chor dekhna शास्त्र के अनुसार यदि सपने में आप किसी चोर को देखते हैं तो यह शुभ फल नहीं माना जाता। सपने में चोर देखने का मतलब है कि आपकी कोई सबसे प्रिय वस्तु खोने वाली है, इसलिए सावधान रहे। दोस्तों, सपने में चोर को पकड़ते हुए देखना, सपने में अगर आपको चोर को पकड़ते हुए देखा है तो यह धन आने का सूचक माना जाता है। दोस्तों, सपने में चोर को भागते हुए देखना ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यह एक अच्छा सपन नहीं माना जाता। यदि सपने में आप किसी चोर को चोरी कर भागते हुए देखते हैं तो यह आपके लिए सावधान होने की सूचना माना जाता है, अर्थात भविष्य में चोरी या धन हानि की होने की संभावना बन सकती है। सपने में चोरी होते हुए देखना, दोस्तों शास्त्रों के अनुसार सपने में चोरी होना अक्सर अशुभ ही माना जाता है। सपने में यदि आप चोरी होते हुए देखें तो यदि याद रखें कि सपने में क्या चोरी हुआ है। जैसे अगर सपने में कोई सोना, चांदी आदि धातुओं की चोरी होते हुए देखता है तो यह व्यापार की दृष्टि से अशुभ माना जाता है। दोस्तों, सपने के शास्त्रों के अनुसार यदि कोई सपने में जूता चोरी होते हुए देखता है तो यह स्वास्थ्य समस्याएं आने की ओर संकेत। दोस्तों।